हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. Gender prediction series में ये अगली वीडियो है। 140 से अगर नीचे है तो क्या baby boy होगा, 140 से अगर ऊपर है fhr तो क्या baby girl होगी। इसके पीछे कितनी सच्चाई है, इसके पीछे क्या मिथ है, सब कुछ आज इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगी। क्योंकि जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं सीरीज़ का तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। मेरी दो प्रेगनेंसीज़ का अनुभव है और दोनों pregnancy को एज अ कंपैरिजन मेरे साथ जो भी हुआ वो आपको इस Gender prediction सीरीज़ वाली वीडियोस में सारे तरह की वीडियोस मिलेंगी। तो सबसे पहली बात, fhr अगर ज़्यादा रहता है 140 से तो लोग ऐसा सोचते हैं कि गर्ल होने के चांसेस हैं, लेकिन कितने परसेंट ये बात सही है, कितना परसेंट ये सही नहीं है। तो अभी मैं अपने अनुभव की बात करूं कि जब मेरी पहली pregnancy थी उस समय जो मेरे बच्चे की जो fetal heart rate आ रही थी वो लगातार 150 के अराउंड आ रही थी, लाइक 155, 152, 148 अराउंड, अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो 150 बीट्स पर मिनट। तो मुझे तो नहीं पता था ना कि क्या होने वाला है, बट मुझे baby boy हुआ। तो इसका मतलब कि ये वाले जो चीज़ है, fhr वाली जो चीज़ है, जो इससे प्रेडिक्शन होती है, वो थोड़ी सी मिथ साबित हुई। अब सेकंड pregnancy की बात करूं तो मैंने अपने रिपोर्ट्स निकाले सारे, उससे कुछ फाइंडिंग्स पता ये चली कि फीटस ए और फीटस बी करके लिख के आता है, baby boy girl तो लिखता नहीं है, ऑब्वियस ही बात है। लेकिन मैं डिफ्रेंशिएट कैसे कर पाई उसके बारे में बताती हूँ कि जो मेरी baby girl है उसका वेट मेरे baby boy से थोड़ा सा कम है और दोनों में कुछ वेट का डिफरेंस था। तो मैंने पूरे कंप्लीट मैंने जब ये अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट्स को मैच करने की कोशिश की तो जो मेरी बच्ची जिसके वेट कम थी वो वो शुरुआत से ही कम थी और शुरुआत से मेरी baby boy के वेट में डिफरेंस था। तो मुझे पता चल गया कि इसकी हार्ट रेट ये है और इसकी हार्ट रेट ये है। तो मैं baby boy की बात करूं तो baby boy की और baby girl की दोनों की स्टार्टिंग की जो हार्ट रेट थी वो बहुत हाई थी। एक की 173 थी और एक की 169 थी, मतलब दोनों हाई। तो इस हिसाब से मुझे baby girl होना चाहिए था, दोनों दोनों गर्ल होनी चाहिए थी, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर दूसरी अल्ट्रासाउंड हुई, उस समय भी चेंज होके वो रिपोर्ट आ गई 155 पे आ गई और एक की आई थी 168 पे आ गई। इस हिसाब से भी मुझे बेबी गर्ल्स होनी चाहिए थी, दोनों गर्ल्स, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब तीसरी बार अल्ट्रासाउंड हुआ उस वक्त मेरे baby boy की जो हार्ट रेट आ गई थी वह 148 आ गई थी और मेरी baby girl की 150 आ गई थी। उस हिसाब से भी अगर देखा जाए तो दोनों बेटियां ही होने वाली थी, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अगर मैं लास्ट अपनी अल्ट्रासाउंड की बात करूं तो baby boy की जो fetal heart rate थी उस वक्त 132 आ गई थी और मेरी baby girl की हार्ट रेट आई थी 144।
It means कि एक 140 से ज़्यादा है और एक 140 से कम है। तो लास्ट लास्ट तक आते आते मेरे साथ ये सच बैठ गई। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सारी pregnancy एक जैसी ही हो, सारे लोगों के साथ ये सब कुछ मैच बैठे, क्योंकि मेरे पहली pregnancy में तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। तो मैं ये कैसे कह दूं कि ये जो 140 और 140 का जो ये डेटा का जो प्रिडिक्शन है वो 100% सही होगा? ऐसा कुछ नहीं होता, 100% कोई गारंटी देता ही नहीं है। अभी आप मेरी दोनों प्रेगनेंसीज को मैच करके देख लीजिए। है एक अनुमान लगाया जाता है कि 140 से नीचे आएगा या 140 से ऊपर आएगा, लेकिन कब आप अनुमान भी लगा सकते हैं तो कब लगा सकते हैं? आपकी सबसे लास्ट वाली जो अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है या फिर अगर आप नियर टू डिलीवरी है उस समय आप fetal heart rate से थोड़ा सा मतलब गेस कर सकते हैं, या फिर आप उस वक्त गेस कर सकते हैं जब आप आपके पेट के ऊपर जो fetal heart rate को मॉनिटर किया जाता है, जब आप डिलीवरी डिलीवरी रूम में जाते हैं, या फिर आपकी जब मतलब अराउंड अब डिलीवरी होने ही वाली है उस समय भी आप जब नर्सेस पूछिएगा कि कितने बीट्स आ रहा है, वो अगर आपको कुछ गेस करके बताएंगी ना तो आप मन ही मन ये जान जाइएगा कि आपको क्या होने वाला है। क्योंकि एक प्रेग्नेंट लेडी है वो पूरे पूरे नौ महीने ये चीज़ें चलती रहती हैं, लड़का होगा कि लड़की होगी, लड़का होगा कि लड़की होगी। मतलब इवन अगर आपको पता है कि हाफ एन आवर में आपकी डिलीवरी हो जाएगी, उसके पहले तक की बात आप सोचते रहते हैं। तो होप आपकी क्यूरियोसिटी ख़त्म हो गई होगी। और आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा, इस Gender prediction सीरीज़ में मैं अगली वीडियो भी Gender prediction की लेके आऊँगी। तो आपकी कोई भी ऐसी क्वेरी है Gender prediction को लेके तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगी कि क्या सच है क्या मिथ है, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो thank you so much for watching twins my world.